सुप्रभात बच्चों, मैं Reena Sahay DAV Nandraj public school की हिंदी शिक्षिका। आज आप लोगों को कक्षा दसवीं के स्पर्श भाग दो का द्वितीय अध्याय पढ़ाने जा रही हूँ, जो है Meera ke padd। तो जैसा कि नाम ही से पता चलता है, Meera ke padd के कवयित्री हैं मीराबाई। तो हम लोग सबसे पहले मीराबाई के जीवन परिचय की जानकारी प्राप्त करेंगे। जीवन परिचय में हम लोग उनके जीवन परिचय के साथ-साथ रचनाएं, साहित्यिक विशेषताएं और भाषा शैली की भी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो उनका जीवन परिचय, जैसे हम लोग सबको ही जानते हैं कि मीराबाई कृष्ण दीवानी थी। तो कृष्ण की दीवानी मीराबाई का जन्म सन 1503 में जोधपुर में मेड़दा के समीप चौकड़ी गांव में हुआ था। उनका लालन पालन पितामह राव दूता ने किया था। पितामह के द्वारा उनका लालन पालन किया गया था। राव दूता अच्छे योद्धा और वैष्णव भक्त थे। अतः बचपन से ही मीराबाई को गिरिधर कृष्ण के प्रति प्रेम हो गया। साधु सन्यासियों के उपदेश तथा लोक प्रचलित गीतों को सुनकर उनके मन में संसार के प्रति वैराग्य पैदा हो गया। मीराबाई का विवाह बहुत ही छोटे उम्र में हो गया था। मीराबाई का विवाह तेरह वर्ष की उम्र में चित्तौड़ के राणा सांगा के बड़े पुत्र भोजराज से 1516 में हुआ। विवाह के सात वर्ष बीतते थे कि पति का देहांत हो गया। उनका समय बहुत दुख में बीता। अभी सात वर्ष ही हुए थे कि पति की मृत्यु हो गई। कुछ समय बाद पिता और ससुर का भी देहांत हो गया। उनके जीवन में इतने सारे कष्ट आए कि उनका मन दुखी होता चला गया और इन घटनाओं से Meera के मन में वैराग्य का भाव मुखरित हो उठा। उन्होंने पति के साथ सती होने की परंपरा का त्याग कर दिया। वे स्वयं को कृष्ण की पत्नी मानती थीं। वे स्वयं को कृष्ण की पत्नी मानने लगी। इसलिए क्या हुआ कि राजघराने वाले जितने लोग थे उन, उनसे अच्छा व्यवहार नहीं करते थे। तो वो स्वयं को कृष्ण की पत्नी मानती थी। राजघराने को Meera का यह व्यवहार अच्छा न लगा, इसलिए उन्हें अनेक यातनाएं दी गई। उन्हें मार डालने की कई कोशिशें की गई, किंतु Meera जी बच निकली। उन्होंने प्रभु भक्ति में ही अपना मन रमा लिया। वे वृंदावन में रहने लगी। कुछ समय बाद वे द्वारिका के रणछोड़ मंदिर में भगवान की मूर्ति के सामने गीत गाते गाते जीवन बिताने लगी। पहले वो वृंदावन में रहने लगी, फिर द्वारका आ गई। वहाँ एक मंदिर था, रणछोड़ मंदिर। वहाँ पर वो पूरा जीवन यापन करने लगी कृष्ण भक्ति में ही गीत गाते गाते। और वहीं पर सन 1546 में उनकी मृत्यु हो गई।
अब उनकी मुख्य रचनाएं कौन सी थी? मीरा के नाम से अनेक काव्य रचनाएं प्रचलित हैं, परंतु स्फुटक पद ही उनकी प्रमाणिक रचना है। अब उन्हें पद मीरा पदावली के नाम से प्रकाशित हो गए। अब जो वो हैं स्फुट पद, वो मीरा पदावली के नाम से प्रकाशित हो गए हैं। उनकी विशेषता क्या थी? साहित्यिक विशेषता क्या थी? मीराबाई के काव्य का प्रमुख स्वर है कृष्ण प्रेम। वे गिरिधर कृष्ण की दीवानी हैं। उनका प्रेम अनन्य है। उनमें विरह की प्रधानता है। वे प्रतिक्षण अपने प्रभु को पाने की लालसा में लीन रहती हैं। मीराबाई ने अपने प्रभु से मिलने की आतुरता को ही बड़ी तीव्रता से प्रकट किया है। मीराबाई ने शांत रस के पद भी रचे हैं। उन्होंने संसार की क्षण भंगुरता का उल्लेख करते हुए मनुष्य को कृष्ण भक्ति में अनुरक्त होने की सलाह दी है। ये तो हो गई साहित्यिक विशेषताएं। अब उनकी भाषा शैली कैसी थी, क्या भाषा वो प्रयोग करती थी? मीराबाई की काव्य भाषा सामान्यतः राजस्थानी मिश्रित ब्रज थी। राजस्थानी मिश्रित ब्रज। उनके काव्य में गुजराती का भी विशेष पुट है। खड़ी बोली और पंजाबी का भी पर्याप्त प्रभाव उनके काव्य में देखा जा सकता है। संगीत और छंद की दृष्टि से उनका काव्य श्रेष्ठ है। उन्होंने शास्त्रीय रागों पर आधारित श्रेष्ठ पद लिखे हैं। तो ये हो गई उनकी भाषा शैली। अब हम लोग उनके पद का व्याख्या करेंगे, लेकिन मैं पद का व्याख्या अगले वीडियो में करूंगी। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।